असलाह अलेकुम गाईज आज हम लोग जो है वो सौफ्ट्वेर डिवलोप्मेंट के अंदर एक इंतेहाई एहम टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं और वो एप्लिकेशन डिप्लाइमेंट है ज्यादा तर हमारे यहां जो मार्ट्स वगरा में एप्स चल रही होती हैं अमूम तो पैकेजिंग होती है प्रॉपर मतलब फर्षकर ने गाड़ी है तो गाड़ी के अंदर बेशुमार पार्ट्स लगे वे हैं ऐसे थोड़ी कि आप सारे पार्ट्स उठागे घर ले आते हो फिर जोड़ते हो पर यह वो आपको एक पूरा पावर पैक सोलूशन मिलता है ग प्रॉपर्डी जो है वो पैकेज करोगे एक कंप्लीट फाइल में जिसको एक्जी कहते हैं एक्जी कहते हैं एक्जीक्यूटिबल फाइल आप ने देखा होगा Windows Environment के अंदर एक्जीक्यूटिबल फायल होती है जिसके जरीए से ही सॉफ्ट्वेर आपका पीसी में करते हैं कुछ हैं हमारे पास यहां पर प्री रिक्विजेट है और वो फ्री रिक्विजेट चीजें क्या है कि कि हमारे पास होनी चाहिए विजिल स्टूडियो में वह admg ojos दिखा देता हूं मैंने आप लोगों के लिए कुछ डाउनलोड करके रखा है वो यह है वी एसाइ बंडल यह कहां से आया आपने गूगल पर जाके लिखना है विजुल स्टूडियो इंस्टॉलर प्रोजेक्ट एक्स्टेंशन 2015 जो भी विजुल स्टूडियो आपके पास है देखें यह एक्स्टेंशन जो है यह 2010 के बाद से आना शुरू ही है विजुल स्टूडियो 2010 अगर आपके पास है तो उसमें पहले से ही यह चीज़ मौजूद होगी 2012 है 2013 है 2015 है 2017 है जितने भी विजुल स्टूडियो है आगे के उनके अंदर आपको यह एक्स्टेंशन एड करनी पड़ेगी तो गूगल पर आप जाकर यह लिखें तो आपके पास जो है वह लिंक आएगा उस लिंक को आप ऑफिन करेंगे ऑफिन करने के बाद जो है वह आपको डाउनलोड पर ले रहएगा और ।ब और और अपकी फाइल के अंदर setup बनाने के लिए जो options required हैं हमें वो जो है वो available हो जाएंगे एक बात दूसरी बात यह के setup जो बनता है setup की जो exit होती है वो दो से तीन तरीकों से बन सकती है there are two three different ways एक जो आजकल जो है और आपने games बगरे में देखा होगा install shield से ही wizard पूरा start होता है जब आप install कर रहे होते हैं और उसके बाद जो है वो installation उसके जरीए से हो रही होती है तो वो भी install shield जो है वो इसका license आपको purchase करना पड़ता है आप बढ़ना इसका जो है trial version utilize कर सकते हो trial version में limited features होते है license काफी महंगा और वो companies ही purchase करती है जिनको professionally software बनाना होता है ठीक है तो इत रिक्वार्टी ट्वेंटी ट्वेंबी only install it this is the UAC message security message आप इसको yes करेंगे it will take more than 3-4 minutes और उसके बाद जो है वो install जब यह हो जाएगा तो फिर हम लोग जो है वो visual studio कोलके हमारा जो जो भी हमारा software है उसको हम लोग deploy करेंगे ठीक है guys all right guys तो हमारा जो यह installer projects की extension है यह successfully हो चुकी है इसको close करें और visual studio open करें अब all right यहाँ पर हमने करना यह है यह यह तो आप अपना software खोल लें जिस software की आपको exe बनानी है ठीक है यह तो फिर आप एक fresh project बनाएं क्योंकि एक जी जो बनती है वो खुद भी एक project होता है setup project जो बनता है वो खुद भी एक project होता है उसके अंदर आप अपने software को add करते हो तो to make it quite simple मैं अपना जो जिस application पर हम अभी तक काम करते वे आ रहे हैं उसी को utilize कर लेते हैं grader वाली हुआ है हुआ है हुआ है हमारा project खुल चुका है जिस state पर हमने लास्ट टाम बंद किया था उसको अच्छा को लैप्स everything सब कुछ बंद कर दें यहां पर इसको भी minimize करें अब यहां आप देखें एक solution है solution के अंदर आपका यह project है grader के नाम से solution के अंदर मैं right click करूंगा और add करूंगा new project solution पर right click किया है मैंने और उसके बाद आप जाएंगे scroll करेंगे नीचे other projects पर रहेंगे इसको expand करें visual studio installer पर जाएं तो आप यह options यहां पर आपके सामने आ रहे हैं यह installer project की वजह से आ रहे हैं जो अभी अभी आपने file extension install की है directly यह नहीं आते है clear है यह बात all right उसके बाद जो है वह setup project आप select करोगे इसका नाम आप रख लें grader setup सही है और location इसकी यह है आप change करना चाहें तो कर लें उसके बाद okay है तो मेरे solution के अंदर एक और प्रोजेक्ट एड़ आएगा grader setup के नाम से और जैसे प्रोजेक्ट बनाए आप देखें left hand side पे भी कुछ portion आ रहा है right hand side पे भी कुछ portion आ रहा है यह क्या गहरा है file system on target machine मतलब जब आपका software install होगा तो उस वक्त file system के उपर क्या मामलाद होंगे वह आप यहां बताएं इस फोल्डर में क्या क्या है इसकी file यह right hand side पे दिखाया गई है और यह बासमझ में तो खेर अभी application folder by default यह मेरा वह main folder है जहां पर आपका पूरा software का folder बनेगा clear है यह बात हम जो भी software install करते हैं तो c drive में उसका folder बनता है आइड करना है project output यह पहला step है project output अब देखें तरह solution के अंदर एक project आपका added है और ग्रेडर के नाम से जिसकी एगजी बनानी है आपको तो जब आप project output पर click करोगे तो automatically देख लें greater project select हुआ है यहाँ पर क्योंकि एक ही project है इसमें और इसमें आपने कुछ नहीं change करना वस okay कर दें इसमें क्या होगा project output की file से आपकी जितनी भी dll files होंगी आपके software को चलाने के लिए और executable files होंगी वो सारी के सारी dll files उठके आ जाएंगी यहाँ पर इसमें application folder में यह कह रहा है the following files that may have dependencies that cannot be determined automatically यह कह रहा है कुछ files ऐसी है जो के जिनकी dependency हो है वह हम automatically judge नहीं कर सकते click okay करते हैं इसको warning दे रहा है बस अब ज़रा देखें dll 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 तो यह कुछ files है ठीक है अब जो आपका जब software install होगा तो यह सारी files along with this xz यह exe है यह जो चीज़ा यह exe है यह सारी के सारी files जो हैं यह भी वहाँ पर copy paste ओड़ाएंगी मतलब install जब हो रहा होगा अब जब आप software install करते हैं तो एक बात ज़रा गौर से सुनिएगा आप यह dll files को छुपा के रखते हो यह खुले आम हर important dll dll भी हो सकती हैं आपके software क के अंदर जो कि आप नहीं चाहते कोई देखे लिए तो उसके लिए आप क्या करते हो राइट क्लिक करते हो राइट क्लिक करते हो राइट क्लिक करते हो अपने system पे मतलब यहां पर अपने पूरे file system पे सही है राइट क्लिक add special folder और यहां से आप select करोगे global assembly cache folder आगया यह फो प्रवाल होगा वहापर यह folder लाजमी होगा आप इस folder के अंदर जितनी डियाल जापकी control प्रेस करके सारी डियाल जुटाएं और यह वाली डियाल भी उठाएं और इसको उठाएं और यहां इसमें बलके यहां से नहीं इसको यहां से जो है वह यह जितनी भी फाइल्स हैं इनको हम सुबारा सेलेक्ट कर लेते हैं और यहां से इनको करते हैं कट और global assembly cache folder में right click करके यहां कर देते हैं पेस्ट अब मेरे application folder में सिर्फ क्या पढ़ी है एक एक पढ़ी और एक यह कोई extra file है जो dependencies में आती है ठीक है यहां तक होने के बाद अब ज़रा जो चीज हमने दे अगर आप 32 bit XZ बनाओगे ना तो यह file error देदेगी यह बात समझ में आती है तो इसका better solution यह है कि आप इसको right click करके जो है वो exclude करवा दें या फिर इसको जो है वो use ही ना करें अभी हम लोग क्योंके 64 bit बनाएंगे तो फिलाल इसको रहने देते हैं जब error आएगा तो इन्श right click करना पड़ेगा create shortcut ठीक है create shortcut और shortcut करना हम रख दें grader ओके यह आ गया अब इस grader की properties पर जाएं तो property window के अंदर आप देखें यहां पर कुछ चीज़ें आ रही हैं यहां पर मुझे जो चीज़ देखनी है फिलाल वह है icon for that purpose मुझे अपनी application का icon भी एक बनाना पड़ेगा तो वो icon जो है वो हम लोग उठाते हैं तो guys हमारे पास जो है वो icon यहां पर बना हुआ है और icon जो है उसकी extension आप यहां सरा देख लें .ico होनी चाहिए आप कोई भी online tool यूज़ कर सकते हैं free में available हैं किसी भी image को आप icon बनान हूँ और कट करने के बाद documents documents visual 2015 projects grader grader वाला जो मेरा प्रोजेक्ट है यह वाला ठीक है grader इसके अंदर बिन बिन के अंदर debug और यहां पर देखें मेरे पास वह एकजी वगरा के वाले फोल्डर आ रहे हैं बहतर ही है कि आप इसको यहां पर बना लें बिन के फोल्डर में images क नाम से एक फोल्डर बना लें ऐसे ही ताकि आपकी सारे की सारी images एकी directory में रहें simple और यहां पर आप इसको पेस्ट कर दें ठीक है यहां से हम इसको फिर उठा लेंगे बाद में अब हम अपने यह क्यूंके मेरी deployment की जो है वो जगा है तो यहां पर मैं right click करूंगा add file add file और के बाद documents 2015 projects grader bin images यहां इसलिए बनाए ताकि आपनी सारी images जो भी software में utilize कर रहे ना एक ही जगह से मिलें आपको बस और कुछ भी नहीं है तो भाई मेरे पास देखें एक जी के साथ साथ तब आइकन फाइल भी यहां पे आगई है आगई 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 double click करें अपने application folder को देखें icon file आ रही है इसको ok कर दें ठीक है यह आगया icon आपका ok है तो मेरे grader पे icon लग चुका है कोई problem अब तक अब यह icon कहां शोना चाहिए जब आपका software इंस्टॉल हो जाएगा तो desktop पे by default icon आता है तो इस icon को आप उठाएं और user desktop के folder में डाल दें क्लियर है तो जब भी software इंस्टॉल होगा user desktop पे बने गई है एक बात दूसरी बात राइट क्लिक करें एक और icon बनाए ग्रेडर के नाम से शॉटकट बनाया बल्के मैंने यहां पे wait इसको यहां से remove करते हैं वो सही से हुआ नहीं यह जो है इसकी properties पे जाते हैं image लगी वी है इस पे नहीं लगी वी एक बार पहले इसको सही से कर दें icon file कहा आ गई अच्छा वो actually problem यह हो गई मैंने नाम सेम रखावा था image का भी और उसका भी तो वो icon file जो है add file documents project grader bin images यह आ गहीं नहीं यहां पे अब इसके उपर हम लोग लगाते हैं icon okay icon लग गया अब हम लोग इसको जो है वो कट करेंगे इसको जो शॉटकट है इसको कट करेंगे और यूजर डेक्स्टॉप पर राइट लिक करके पेस्ट कर देंगे अब यहां पर थोड़ा सा मामला मुक्तलिफ हो जाएगा दुबारा प्रॉपर्टी पर जाएं और यहां जो icon है ना इसको रिसलेक्ट कर लें वजाई यह है कि वह पात का मसला ना आ जाए फिर से ठीक है वह एक पर शॉटकट बन चुका अब दूसरा शॉटकट बनाते हैं राइट क्लिक क्रिएट शॉटकट ग्रेडर एक ही अब राइट क्ल मैंने प्रोग्राम मेन्यू में रखा है इसका मतलब यही है कि जब आप प्रोग्राम फाइल में जाएंगे तो यहां पर आपको आपके सॉट्वेर का icon दिख रहा होगा आप यहां से भी खोल सकते हैं यहां तर क्लियर तो इसके उपर भी राइट क्लिक करके प्रॉपर्ट रहा है तो एप्लिकेशन फोल्डर एक्जी है जहां पर आपकी जमा होगी और आपने अगर देखें यहां गौर करें यह जो ग्रेडर का आपका प्रोजेक्ट है इस ग्रेडर के प्रोजेक्ट के अंदर क्रिस्टल रिपोर्ट के लिए आपने रिपोर्ट का फोल्डर यहा तो यहाँ पर ही रिपोर्ट का फोल्डर बनाया हुए ना तो इसी तरीके से आप विजुल स्टूडियो में एप्लिकेशन फोल्डर जो आपकी एक्जी वाला फोल्डर है इसमें राइट क्लिक करें एड फोल्डर और इसका नाम रखते हैं रिपोर्ट इससे यह होगा जब एप्लिकेशन इंस्टॉल होोगी तो आपकी एप्लिकेशन का जो में फोल्डर होगा उसंपे रिपोर्ट का फोल्डर भी बनेगा थीक है स्पेलिंग सेम रखना क्योंकि आपने अपनी अप्लीकेशन में कोडिंग में पाथ यही दिया होगा ना भाई हर यह बास समझ में तो अब अब क्या करें अब दूसरा मरहला यह है कि आप रिपोर्ट्स पर रैट क्लिक करें एड फाइल और कौन सी फाइल एड करें अब इसकी अगर प्रॉपर्टीस पर यह हर चीज़ की प्रॉपर्टीस मिलेंगी आपको यह परमिलिंट है इसको जो है वह आप हिडिन कर दें तो दिखेगी भी नहीं होगी मौचूद लेगिन दिखेगी नहीं जितना हो सकता है आप सेक्योर करेंगे अपने काम को यह बा यहां पर राइट क्लिक करें एड स्पेशल फोल्डर यह देखें कि वह फॉंट के फोल्डर में अगर आपका कोई फॉंट है तो फॉंट आप यहां डल वाएंगे फिर क्लियर है और भी बहुत सारे फोल्डर ने देखें स्टार्ट मेन्यू सेंड टू मेन्यू पता नहीं जो आप यूटलाइस करना चाहो जिस फोल्डर में जो चीज़ स्टोर करवाना चाहो वह सिलेक कर सकते हो आप यह सिस्टम के डिफॉल्ड फोल्डर है विंडोस के अंदर यह हर PC में होंगे क्लियर है तो यह टार्गेट सिस्टम है जो भी आप लगाना चाहें लगा सकते हैं अगे चलें अगला मरहला क्या है अगला मरहला यह है कि आपने रिपोर्ट भी आइड कर लिया अब आप चलें प्रॉपर्टीज पे किस की प्रॉपर्टीज पे अपने इस ग्रेडर की प्रॉपर्टीज पे यह पे क्लिडिक करें सॉलूशन पे और यहां पे आ जाएं यह प्रॉपर्टीज ऐसे नहीं आती डारेकली अक्सर आप लोग कन्फ्यूज हो रहेंगे के यार यह क्यों नहीं आ रही यह प्रॉपटी वाली विंडो क्यों नहीं आ रही है ठीक है तो कैसे आएगी है पहले सेटप पे क्लिक करें अपना जो आपका एकजी वाला सेटप है उसके बाद प्रॉपटी पे क्लिक करें तो यह पड़ा हुआ है या आइकन देखो हर जगा इस्तेवाल होगा एनी प्रॉब्लम उसके बाद ओथर यहां पर आप दे दें एक्यूब आई-टी सॉलूशन्स फिर उसके बाद उसके बाद यहां पर जो है वो backward compatibility को भी छोड़ दें डिस्क्रिप्शन आप अपने software के बारे में जो देना चाहते हैं तो वो आप दे दें ग्रेडर इजा यूनीक सोफ्ट्वेर डैट परफॉर्म्स ग्रेडिंग ओपरेशन बस काफी है उसके बाद डिटेक्ट निवर वर्जन सोफ्ट्वेर है तो ऑव्यस सी बात है उसमें वर्जिनिंग भी होगी और जब वर्जिनिंग होगी तो फिर यहां पर यह ऑप्शन रर ग्राना वर्ज़न इंस्टॉल करने तो निया वर्जन अगर पहले से एरर दें कर दें तो यह शुलकर सारे इस शुल करने के एहल है actu ही श्भाज फर टॉडर कर दें केशाब कर सकें पिर चाहते है लोकलाइजेशन आपने शो खरण सेमिस्टर में यह वो पढ़ी होगी वह लोकलाइजेशं में क्या होता है लैंगवज स्पैसिफिक सफ्ट्वेर कि वह सिस्टम की Colombia आपकी अरागविग है तो अरागविक में हो जाए उर्दू है तो उर्दू में हो जाए प्रां फ्रेंच है तो फ्रेंच में हो जाए फैर इसको तो अभी नहीं जढ़ना मैनुफ्रेक्चरर यहां पर भी कुछ देदें आप अपनी कंपणी का नाम आपकी कोई वेबसाइट है वह वेबसाइट दे देदें यहां पर प्री बिल्ड एंड पोस बिल्ड इवन्ट इसका जब जब आपने सॉफ्टर का वर्जन बदलोगे कैसे होगा वह भी बताता हूं और आपके प्रोड़क्ट का नाम क्या है मैंने का ग्रेडर नाम है जब आप एक सॉफ्ट यह इंस्टॉल कर रहे होंगे तो क्या प्रीवेस वर्जन को पहले रिमूफ करना है मैंने का जी हा यहां पर अभी में दे देता हूं अपना नंबर उसके बाद यूरल में भी कुछ दे दें टार्गेट प्लैटफॉर्म दिस इस दा वेरी इंपॉर्टन तिंग यहां पर टार्गेट प्लैटफॉर्म के अंदर 86 यह क्या चीज़ है यह आपके पास 32-bit है अगर आपका सिस् 64-bit 32-bit है आइटेनियम भी है तो अमोमन यह उपर वाले दोनों ही चल रहे होते हैं ठीक है आइटिंग आइशुट रिमूब माफोन नंबर यह पब्लेग हो जाएगा अब ना फिर मसला है अब तो खैर रिकॉर्ड हो गया छोड़ें अच्छा टाइटल है टाइटल में ग् हो गई अब आप अपने इस ग्रेडर पर रैट क्लिक करें और इसको कर दें बिल्ड तो अब जो है वो आपके सॉफ्टर की पैकेजिंग स्टार्ट होना शुरू हो गई है अब जरा देखिएगा आपके सॉफ्टर में जो जो चीजें आपने यूटलाइस की वी है ना वो स फोटा सा हमारा यह प्रोजेक्ट था तो इसलिए जल्दी हो गया है अब क्या करें अब हम लोग यह करेंगे रैट क्लिक करें अगर आपने इस एकजी के पास जाना है तो आप ओपन फोल्डर कर दें इसका ठीक है तो डारेक एकशी पर चली जाओगे वंडर यहां से इंस् सेटॉल होगा नेक्स नेक्स ओला सेटॉप आएगा और आपकी कंट्रोल पैनल में भी श्योज्यगा यहां से इंस्टॉल करने डबल क्लिक करके यह पर यह पर रैट क्लिक करके इंस्टॉल थि वह दोनों में से कोई नेस्ट कर लेंब से डतार बस हम लोग कोई publisher नहीं है और publishing publisher जो लिखे वे आ रहे होते हैं जो companies होती हैं बड़ी-बड़ी multinational उनके नाम यहां लिखे वे आ रहे हैं जिसका नाम यहां पर अन्नोन लिखावार रहा है जब आप लाइसेंस प्रचेस करने जाओंगे तो reader तो desktop पर icon भी बनावा आगी है हमारे सामने जब आप इस पर डबल क्लिक करोगे तो आपका software चलना शुरूर आएगा जैसे के normal दूसरे software भी चलते हैं ठीक है ज़रा calculation भी करके देख लेते हैं मैंने database के connection के लिए कुछ नहीं किया maybe database का error आए maybe अगर मैंने connection सही लगाया होगा तो नहीं आएगा calculate connection मेरा सही था ठीक है तो database connectivity के लिए भी पर हमें connection को देखना पड़ता है proper के वह connection सही है या नहीं अगर आपको crystal report के बारे में idea नहीं है तो आप crystal report टूडियल में जाकर playlist में जाकर वीडियो देख लें तो आपको idea हो जाएगा तो मेरे पास जो है वो मैंने अभी record एंटर करवाया था कौन सा वसीम तो वसीम मेरे पास आ रहे है बी ग्रेट के साथ यहाँ पर descending order में लगाया वाता हमने जिसकी highest percentage होगी वो सबसे पहले देखेगा इस वज़ा सही इस तर्तीब में आ रहे हैं जिसकी percentage सबसे जादा है वो ऐसे देख रहा है clear है guys अब आगे चलते हैं control panel के अंदर बलके start menu में चलते हैं grader recently added में show हो रहा है ठीक है यहाँ पर इस पर जाने के बाद all apps के अंदर भी आप देख ले ग्रेडर जो है वो यहाँ जी के अंदर आ रहा होगा new सही है अब control panel पर चलते हैं और control panel के अंदर uninstall a program यहाँ search कर ले ग्रेडर तो देखें मेरा software आ रहा है publisher में a cube लिखावा आ रहा है installed का time लिखावा आ रहा है size लिखावा आ रहा है सब कुछ और version वगेरा भी यहाँ पर mentioned है clear है उसके बाद जो है वो तो अब इसको uninstall करते हैं बिल्कुल वैसे ही होगा जिस तरह से यह कह रहा है कि और भी यूजर्स लॉग डेन इस PC पर आप क्या वागई में इसको uninstall करना चाहते हैं जी हाँ ओके तो मेरा जो software है वो uninstall इस तरह से हो जाएगा एक और चीज भी मुझे दिखानी है इसके लिए मुझे दुबारा software इंस्टॉल करना पड़ेगा तो जरा कर लेते हैं उसको फड़ापट यहां से कर लें आप नेक्स्ट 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 येस क्लोज मेरा software दुबारा आ गया दुबारा इंस्टॉल हो गया अब आप जो है वो एक चीज जो मुझे दिखानी थी वो यह दिखानी थी के सी ड्राइफ में चलते हैं सी ड्राइफ के अंदर प्रोग्राम फाइल्स में चलते हैं जो 64-bit है और यहां पर देखें एक्यूप के नाम से फोल्डर बनावा आ गया और यहां देखें इसके अंदर ग्रेडर मैने का था जो में फोल्डर होता है वो फोल्डर आ गया और उसके अंदर मेरी एक जी आ रही है मेरी कोई डिलल कोट नहीं दिख रही क्योंकि मैंने इसको एडिन रखा था क्लेर है यह बात और दूसरा यहां पर जो है वो मुझे कोई टेंशन भी नहीं कोई जो है कोड ले लेगा निकाल लेगा नहीं निकाल सकता एक जी बनाई इसलिए क्लेर है अगर आपको कुछ ना समझ में आए तो आप यह बात है जब आप वाइलेशन करोगे तो पर मामला तो खराब होंगे ना आप कहरें इंजिन में से ऑईल निकाल दें तो क्या होगा तो वह आप हाइड करवा दो ने इसको आप हाइड करवा दें और और इसमें रिस्ट्रिक्शन लगा सकते हो आपके जो है वो यह स सब्सक्राइब कर लें कर देट्स आल फो टुड़े कुछ नहीं समझ में आए तो पूछ लें प्लीज और जो लोग वीडियो देख रहे हैं वो कॉमेंट भी कर सकते हैं ठीक है तेंक यू सो